वेलकम टू एक एस्सर किलासिज और आज हम किलास टू की हिंदी की पाठे पूस्तक पंखडी का पाठ दस चांद पढ़ेंगे गर्मियों की रात थी साबिर और सना अपने अबू और अम्मी के साथ छत पर बैठे थे आकाश में चांद दिखा गोल गोल थाली जैसा साबिर बहुत खुश हुआ उसने सना से कहा देखो दीदी चांद कैसे चमक रहा है वहां कौन रहता होगा सना बोली अभी तक चांद पर जीने के लिए जरूरी हवा पानी भोजन आदी नहीं मिल पाए हैं इसलिए वहां कोई नहीं रहता हो सकता है कल यह संभव हो चांद के बारे में कुछ और बताईए ना अम्मी बोली चांद हमारी धर्ती के चारो और चक्कर लगाता है धर्ती से कुछ लोग रोकेट में बैठ कर चांद पर गई वहाँ पहुँचकर वे खुशी से कूदे तो बहुत उचे उचल गई चांद पर बड़ी बड़ी चटाने और गड़े हैं वे लोग वहाँ से मिट्टी और चटानों के नमूने धर्ती पर लेकर आई साविर ने पूछा चांद पर इतनी चमक कहां से आती है अब्बू ने बताया चांद को सूरज से परकाश मिलता है हमारी धर्ती को भी सूरज से परकास मिलता है सूरज को रोसनी कौन देता है साविर ने फिर पूछा सूरज एक तारा है तारों की अपनी रोशनी होती है आसमान में ये जो तारे टिम्टिमा रहे हैं वे सब हमारे सूरज की तरह हैं उनमें कुछ तो सूरज से भी बड़े हैं, ये हमसे बहुत दूर हैं, इसलिए छोटे-छोटे दिखाई देते हैं, अब्बू ने बताया, अम्मी ने कहा, अगले महिने इद है, तब तुम्हें चांद की कहानियां सुनाऊंगी, तो आपको यह कहानी कैसी लगी और आपने चांद के बारे में क्या-क्या सुना है, हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद,